Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी stories, paragraph ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं, अपने Vocabulary को improve करते हैं। साथ ही जो भी grammer दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि easy way में आपको explain कर सकूँ। सो यस, आज का हमारा टॉपिक होने वाला है My Self का। My Self के ऊपर पार्ट वन ऑलरेडी मैं आपके साथ में शेयर कर चुकी हूँ। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दोनों ही जगह शेयर कर दूँगी। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो सिंपली आप वहाँ से देख सकते हैं। और ये है हमारा पार्ट टू। इसमें जितने भी सेंटेंस सब देखने वाले हैं मोस्टली वो आपको प्रेजेंट टेंस के मिलेंगे। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। I am studying at the best school in my city. I am studying, मैं पढ़ रहा हूँ। I am यानी कि मैं हूँ, पढ़ रहा, स्टडिंग। तो ये क्या है हमारा, ये प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूस टेंस है। At the best school, at means मैं बेस्ट स्कूल यानी कि सबसे अच्छे विद्यालय में, इन माई सिटी मेरे शहर के सबसे अच्छे विद्यालय में मैं पढ़ रहा हूँ। ठीक है, रहा हूँ, रही हूँ जब भी आता है तो वो हमारा क्या होता है, प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूस टेंस होता है। I am presently in class tenth. I am मैं हूँ, प्रेजेंटली यानी कि इस समय, इन क्लास टेंथ मैं प्रेजेंटली यानी कि इस समय कक्षा दस में हूँ। सिंपल इस तरीके से प्रेजेंटली यानी कि इस समय, प्रेजेंट का मतलब क्या होता है, इसी वक्त की हम बात कर रहे हैं कि अभी आजकल हाल फिलहाल में मैं इस समय टेंथ क्लास में हूँ। I feel happy, मैं अच्छा महसूस करता हूँ यानी कि मैं खुशी महसूस करता हूँ। टू बी अ पार्ट, एक हिस्सा होने का, बी मीन्स होना, अ पार्ट यानी कि हिस्सा होने का, of this great school, of this यानी कि इस ग्रेट यानी कि महान, स्कूल मीन्स विद्यालय का हिस्सा होने में मैं खुशी महसूस करता हूँ। विद गुड फ्रेंड्स, अच्छे दोस्तों के साथ, helpful and loving teacher, helpful यानी कि मददगार और लविंग यानी कि प्यारे टीचर्स के साथ में, एंड साउंड स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन, और अच्छा खासा साउंड स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि जो अच्छा खासा जो हमारा विद्यालय है उसके, आ, विद्यालय के प्रशासन में मैं अच्छा महसूस करता हूँ यानी कि खुश महसूस करता हूँ। I have extraordinary skills in some subjects. I have मुझ में है या मेरे पास है, दोनों आप बोल सकते हैं। एक्स्ट्राऑर्डिनरी यानी कि असाधारण, स्किल्स यानी कि कौशल, मेरे पास असाधारण कौशल है। In some subject, in means में, सम मीन्स कुछ, सब्जेक्ट्स यानी कि कुछ विषयों में मेरे असाधारण स्किल्स हैं, असाधारण कौशल है मेरे पास में। जैसे बोलते हैं इसमें तो मैं कुछ भी करके अपने आप करके मैं पास हो जाता हूँ, तो वही होता है हमारी एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्किल्स कि हम अपने आप से उस सब्जेक्ट में जो है बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं, अपने आप उसको पढ़ते हैं, जो भी चीज़ें करते हैं वो। Whereas I am very weak in few, whereas जबकि I am very weak, मैं हूँ वेरी यानी कि बहुत, वीक यानी कि कमज़ोर, इन फ्यू जबकि मैं कुछ में, इन फ्यू, फ्यू यानी कि कुछ में मैं बहुत कमज़ोर हूँ, जबकि मेरे पास कुछ सब्जेक्ट जो है उसमें मैं असाधारण स्किल्स है मेरे पास में, असाधारण कौशल है मेरे पास में, जबकि कुछ सब्जेक्ट में जो है मैं वीक हूँ। अब हम यहाँ पे बार बार सब्जेक्ट लिखेंगे नहीं, इसीलिए लिखा Whereas I am very weak in few, जिसमें कुछ में मैं कमज़ोर हूँ। I in compare in compare to studies, पढ़ाई की तुलना में, कंपेयर यानी कि पढ़ाई, तुलना, टू स्टडीज यानी कि पढ़ाई की तुलना में, I am good at sports. I am good मैं अच्छा हूँ, एट स्पोर्ट्स मैं खेल कूद में अच्छा हूँ। सो, इसीलिए I am the captain of my school, of my class football team. I am the captain मैं कप्तान हूँ, of my class football team, मेरी कक्षा की फुटबॉल टीम का मैं कप्तान हूँ। मैं क्योंकि खेल कूद में अच्छा हूँ इसीलिए मैं अपनी टीम का, क्लास की जो हमारी कक्षा की जो फुटबॉल टीम है उसका मैं कप्तान हूँ। I am the best football player at my school. I am मैं हूँ, द बेस्ट फुटबॉल प्लेयर सबसे अच्छा फुटबॉल प्लेयर हूँ मैं मेरे विद्यालय में, मेरे स्कूल में। बिसाइड्स दिस इसके अतिरिक्त या इसके अलावा, I am a fast runner. I am मैं हूँ अ फास्ट रनर यानी कि मैं तेज धावक हूँ। धावक क्यों बोलते हैं हम, जो रनर होते हैं ना, कि मैं तेज दौड़ने वाला हूँ, आप ये भी बोल सकते हैं, और मैं तेज धावक हूँ वो भी बोल सकते हैं। तेज धावक वर्ड जो है वो हिंदी में सुनने में अच्छा लगता है, इसीलिए मैं तेज धावक हूँ। ऑल्सो साथ ही, एंड और आई लव एथलीट्स, मुझे एथलीट्स पसंद है या मैं उसे पसंद करता हूँ, दोनों ही आप बोल सकते हैं। एथलीट्स यानी कि मुझे व्यायाम पसंद है। I am expert in swimming. I am expert मैं एक्सपर्ट हूँ यानी कि मैं विशेषज्ञ हूँ, इन स्विमिंग मैं तैराकी में विशेषज्ञ हूँ, यानी कि मैं तैराकी मुझे बहुत अच्छे से आता है। कहते हैं ना हम इस चीज़ में एक्सपर्ट है, यानी कि वो चीज़ हमें बहुत अच्छे से आती है करनी। तो एक्सपर्ट का मतलब विशेषज्ञ होना या बहुत अच्छे से आना। The advice of my parents had, the advice यानी कि सलाह, ऑफ माई पेरेंट्स मेरे माता पिता की जो सलाह है, हेड मीन्स हेड का यूज हम कहाँ पर करते हैं, पेरेंट्स के लिए, ठीक है। तो जो मेरे माता पिता की सलाह है, हेड मीन्स मेरी जो माता पिता की सलाह थी, ऐसा भी आप बोल सकते हैं, a keen effect on my habits, मेरे माता पिता की सलाह ने मेरे ऊपर गहरा प्रभाव डाला। कीन मीन्स क्या होता है, गहरा या तीव्र, बहुत तेज प्रभाव, इफेक्ट मीन्स प्रभाव। मेरे माता के पिता की सलाह ने मेरी आदतों पर, ऑन माई हैबिट्स यानी कि मेरी आदतों पर गहरा प्रभाव डाला या गहरा प्रभाव पड़ा, दोनों ही आप बोल सकते हैं, ठीक है। आई बिलीव मेरा मानना है या मेरा विश्वास है, टू स्पीक द ट्रूथ मेरा विश्वास है सच बोलने में, and try my best not to lie, and try my best और मैं कोशिश करता हूँ, मेरी सबसे अच्छी कोशिश करता हूँ, नॉट टू लाई झूठ ना बोलने की मैं मेरी सबसे अच्छी कोशिश करता हूँ। My parents always advise me, मेरे माता पिता ने ऑलवेज यानी कि हमेशा एडवाइज सलाह दी, मी मीन्स मुझे, मेरे माता पिता ने हमेशा मुझे सलाह दी थी, ऐसा भी आप बोल सकते हैं, सलाह दी ये भी आप बोल सकते हैं। दैट कि if I commit a mistake, if यदि आई कमिट मैं करता हूँ अ मिस्टेक, अगर मैं एक गलती करता हूँ, I should admit it, I should means, I should means चाहिए, एडमिट यानी कि मुझे उसे स्वीकार करना चाहिए। अगर मैं कोई गलती करता हूँ मुझे उसे स्वीकार करना चाहिए। अब देखिए कितना अच्छा सा सिंपल सा सेंटेंस है, इसको आप अपनी डे टू डे की लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। If I commit a mistake I should admit it.
If I commit a mistake I should admit it. Simple, easily आप इस तरीके के सेंटेंस को जो आपको ईजी लगते हैं, जिसको आप अपनी डे टू डे की लाइफ में यूज़ कर सकते हैं, उनको आप बोले भी, ठीक है। I try my best to do so, मैं ऐसा करने में अपना सबसे अच्छा करने की कोशिश करता हूँ। I know, मैं जानता हूँ, how to remain happy in every condition. I know, मैं जानता हूँ, हाउ कैसे, टू रिमेन मीन्स रहना है, हैप्पी यानी कि खुश रहना है, इन एवरी कंडीशन, एवरी यानी कि हर एक, कंडीशन यानी कि स्थिति, मैं जानता हूँ कि कैसे हर एक स्थिति में खुश रहना है। बिकॉज क्योंकि आई बिलीव दैट मेरा ऐसा मानना है या मैं ऐसा मानता हूँ, दोनों ही आप बोल सकते हैं। Happiness is not out there, it's in you. Happiness यानी कि खुशी इज नॉट आउट देयर, खुशी जो है वो बाहर नहीं है, इट्स इन यू, वो आप में है या वो आपके अंदर है, आप ऐसे भी बोल सकते हैं। ये एक कहते हैं ना कोटो है तो ये उसको बहुत ज़्यादा लोग बोलते हैं कि happiness it's not out there, it's in you, खुशी जो है वो बाहर नहीं है, वो आप में है। ये टॉपिक कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपके काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे पार्ट वन के ऊपर जो मैंने आपके साथ में शेयर किया था माई सेल्फ का, कि ऐसे और भी टॉपिक मैं आपके साथ में शेयर करूँ। अगर आपको बड़ा लिखना है तो आप सिंपली इस वाले पार्ट को भी उसके अंदर ऐड करके सिंपल लिख सकते हैं। और ये टॉपिक कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज के थ्री वर्ड्स हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाने हैं। फर्स्ट वर्ड है हमारा प्रेजेंटली। प्रेजेंटली का मतलब क्या होता है मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। प्रेजेंटली यानी कि इस समय, इस वक्त, आजकल, फिलहाल, ठीक है, हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, वो सब चीज़ें। वेयर इज यानी कि जबकि, कीन यानी कि गहरा या तीव्र, ये तीनों ही वर्ड्स आपको सेंटेंस बनाने हैं। कमेंट बॉक्स में लिखने सिंपल से वर्ड्स हैं, ईजिली आप इनसे सेंटेंस बना सकते हैं क्योंकि हमारे डे टू डे की लाइफ में ये वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ हो सकते हैं। आज के थ्री वर्ड्स हैं डिक्टेशन के। फर्स्ट वर्ड है हमारा डिक्टेशन का एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन। सेकेंड वर्ड है एथलीट्स एंड थर्ड है रिमेन। डिक्टेशन का फर्स्ट वर्ड है हमारा administration, second athletes and remain. इन तीनों ही वर्ड को डिक्टेशन वाले ये भी आपको कमेंट बॉक्स में लिखने हैं। वीडियो कैसे लगी, टॉपिक कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर कोई और टॉपिक है आप चाहते हैं मैं आपके साथ में शेयर करूँ, आप वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.